क्यों क्या हालचाल? पेपर हो चुके हैं आप लोगों के, और बीच में मैं नहीं आया था आपको डिस्टरबेंस करने के लिए क्योंकि अब पेपर हो चुके हैं, टेंशन खत्म। सर पेपर कैसे थे? इंपॉर्टेंट बातें करने वाला हूँ, New Study material से रिलेटेड बातें, और जिन लोगों का ओल्ड सिलेबस है उन लोगों के लिए कुछ बातें करना है। पहली बात important, no doubt new syllabus का पेपर बड़ा आसान आया था, मतलब सारा बुक में से ही था, और ओल्ड सिलेबस का पेपर मुश्किल था। मुश्किल था, आ, ऐसा नहीं है कि आ, मुश्किल ही था, सीधी सी बात है यार, मैं बेकार में इधर उधर की बातें क्या करूँ, तो मुश्किल था। अब बात यह है कि पहली बात, ओल्ड सिलेबस वालों के पास समस्या ये आ गई कि अब उन्हें ऐसा लग रहा होगा, क्योंकि पेपर मुश्किल है, तो उन्हें ऐसा लग रहा होगा कि यार मुश्किल है निकलना, तो क्यों ना न्यू सिलेबस में कन्वर्ट करवा लिया जाए। बिल्कुल सही, मेरे पास भी फ़ोन आए हुए हैं। समस्या यह है कि न्यू सिलेबस में कन्वर्ट कराने के बाद मेरे पास क्यों फ़ोन आया है कि सर अब हमें क्या क्लास लेनी चाहिए वापस न्यू सिलेबस की, क्योंकि वो जो था वो तो ओल्ड सिलेबस था। तो मेरा ओपिनियन है आपको, अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है तो ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों आपको न्यू सिलेबस में कन्वर्ट तो हो जाइए, होना ही पड़ेगा, पर आपको क्लास की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपसे प्रैक्टिस मैनुअल वगैरह प्रॉपरली बन जाता है तो। कॉन्सेप्ट्स आपके अच्छे हैं तो न्यू सिलेबस में ऐसा कुछ नया नहीं है कि आपको फिर से वापस क्लास लेनी पड़ेगी, आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे, ज़रूरत ही नहीं है। मेरे पास भी फ़ोन आया बच्चों के, मैंने मना कर दिया कि आपको ज़रूरत नहीं है। तो उन बच्चों का दूसरा आउट है कि सर ये जो एक्स्ट्रा चैप्टर्स है बेटे, चार चैप्टर्स है मेरे यूट्यूब में डले हुए हैं चैनल में, थ्योरी चैप्टर्स है, और मेरे क्या आपने जिन भी टीचर से क्लास ले रखा होगा उन्होंने पक्का पक्का यूट्यूब में तो डाल ही दिया होगा, तो ज़रूरत ही नहीं। फिर तीसरा क्वेश्चन उनके मन में ये उठता है कि सर शायद हमारा कॉन्सेप्ट ही अच्छा नहीं है, तभी ओल्ड सिलेबस का पेपर आता था और हमसे बना ही नहीं, इस बार भी आया बना ही नहीं, तो हमको ऐसा लग रहा कि क्यों ना क्लास ले ले। नहीं बेटे ऐसा नहीं है। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि न्यू सिलेबस का जो पेपर था वो आपके प्रैक्टिस, आपने जो पढ़ा वही पढ़ के अगर आप न्यू सिलेबस का पेपर दे देते हंड्रेड परसेंट आपसे बन जाता। तो आपको क्लास की जरूरत नहीं है, आपके कौन से पेपर ही खराब आया था उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता। मैं कहूँ कि यार मैं आपको चलो एक्स्ट्रा करवाता हूँ, सीएफए लेवल के क्वेश्चन करवा लेता हूँ, एफआरएम से कुछ क्वेश्चन आएँगे कि नहीं आएँगे क्या गारंटी। कॉन्सेप्ट्स अच्छे रखिए, दैट्स इट. ओल्ड सिलेबस का पेपर सर डिस्कशन होगा कि हाँ पक्का मैं डिस्कशन करूंगा जल्दी एक दो दिन में। यहाँ तक बात समझ में आ गई? समझ में इतनी सी बात है, आपको Classes की ज़रूरत नहीं है। जो एक्स्ट्रा चैप्टर्स है थ्योरी चैप्टर्स वो ऑलरेडी यूट्यूब चैनल में मेरे और भी टीचर्स है उनके यूट्यूब चैनल में डले हुए हैं।
अब दूसरी बात जो कि इंपॉर्टेंट है, New Study material आया है सर, अभी अभी अपलोड हुआ है। ये तो परेशानी हो गई न्यू सिलेबस वाले बच्चों के लिए भी और ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों के लिए। सर न्यू एसएम आया, न्यू एसएम क्या करे क्या ना करे समझ में नहीं आ रहा। बेटे आईसीएआई ने न्यू Study material अपलोड किया है तो बच्चे घबरा रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है चलो यार फिर से क्लास लेनी पड़ेगी। बेवकूफ़ी क्यों कर रहे हो, कोई क्लास व्लास लेने की जरूरत नहीं है। ओल्ड स्टडी मटेरियल और New Study material में कोई भी चेंजेस नहीं है। एक भी क्वेश्चन मेरे पास शीट है, एक बार देखो, मैंने चेक किया है बच्चों, आप बेवजह पैसे अपने खराब मत करना किसी की भी क्लास लेकर। अगर आपने पहले से क्लास ले रखी है तो आपको क्लास की जरूरत नहीं है। New Study material में कोई चेंज नहीं है ओल्ड की तरह। सिर्फ it means आप नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ है, it means जितने practical number of question security valuation में उतने ही थ्योरी क्वेश्चन और प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, कोई चेंज नहीं है। तो आपको जरूरत ही नहीं, घबराने वाली बात ही नहीं New Study material के लिए। हाँ, एक भर है कि डेरिवेटिव में जो थ्योरी क्वेश्चंस पांच होते थे अब सिर्फ फोर ही है। क्यों? क्योंकि उसमें एक ऑप्शन एम्बेडेड डेरिवेटिव था, वो हट गया। एक छोटा सा माइनर चेक पैराग्राफ दिया हुआ था, वो पैराग्राफ हट गया। ऑप्शन एम्बेडेड डेरिवेटिव, ये एम्बेडेड डेरिवेटिव बोल दो। इसके अलावा एक भी जगह चेंज नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट है न्यू न्यू सिलेबस वाले बच्चों से भी और ओल्ड सिलेबस वाले कि New Study material आया ऐसा कहकर अगर लोग बहकाएगी तो प्लीज़ मत आना उनकी बातों में, कोई चेंजेस नहीं है, आपको अभी भी क्लास की ज़रूरत नहीं है। अगर ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे हैं तो उन्हें भी चाहे न्यू एसएम क्यों ना आ जाए, आप इनके New Study material में ओल्ड स्टडी ओल्ड सिलेबस का प्रैक्टिस मैनुअल के ही क्वेश्चन डाले हुए सारे के सारे, कुछ भी चेंज नहीं। ठीक है जी, बताना क्यों जरूरी था, क्यों मेरा यहाँ आना जरूरी था, उसकी एक ही वजह है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का मेरे पास भी फ़ोन आ रहा है कि सर हमें क्लास खरीदना है, बताओ क्या करें। क्यों खरीदनी है क्लास? नहीं खरीदनी है आपको, आपको सब आता है। वापस उठाओ सारे मटेरियल, ओल्ड ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे वापस उठाइए सब कुछ, फिर से कीजिए, इस बार निकलेगा। इस बार तो आपका ओल्ड है ही नहीं, न्यू सिलेबस, और भगवान की कृपा से न्यू सिलेबस का पेपर अच्छा आ रहा है, तो चिंता ना करें, निकलेगा इस बार। Thank you so much, bye bye. मिलते हैं, कुछ कॉन्सेप्ट्स लेकर मिलेंगे, ठीक है। पढ़ाई वाली चीज़, ये तो टाइम पास था, मतलब बताना जरूरी था। अगली बार कुछ कॉन्सेप्ट लेकर आएंगे और जल्दी ही आएंगे। Thank you sir, bye bye.